मैं कीरती परोह, जनरल इंग्लिश की क्लास में आपका बहुत स्वागत करती हूँ बच्चों की जैसे निबंध ऐसे पार्ट में आपको एक बहुत ही कॉमन टॉपिक है वंडर साफ साइंस पे ज्ञान के चमतकार इस पर निबंध लिखने आता है अक्सर ही एक्जाम्स में आता है चाहे वो बोर्ड एक्जाम्स हो या फिर वो नॉन बोर्ड एक्जाम्स तो इसके लिए मैंने ये निबंध आपको बहुत सुधा के दृष्टी से एक बुक से साभार ग्राण किया है और उसको आप बहुत अच्छे से समझेंगे क्योंकि मुझे इसकी जो लैंग्वेज है वो बहुत अच्छी लगी आपके इसाब से चलिए बच्चों शुरू करते हैं वंडर साफ साइंस इसके टॉपिक कई टॉपिक में आ सकता जैसे वंडर साइंस साइंस इन वर डेली लाइफ मिरेकल साइंस साइंस अब ब्लेसिंग और कर्स साइंस इज गुट सर्वेंट बट बैड मास्टर इस प्रकार से इसके तीन से चार टॉपिक अलग अलग टॉपिक में आ सकता है लेकिन जो निबंध है अब हम शुरू करने जा रहे हैं किसी भी निबंध के इसमें सबसे पहले हमें प्रस्तावना या इंट्रोडक्शन देना जरूरी होता है और लास्ट फेस में हमें उसका कंक्लूजन देना जरूरी होता है यह निबंध कई शैलियों में लिखा जाता तो फर्स्ट बाट हो गया हमारा इंट्रोडक्शन क्योंकि आप जब निबंद शुरू कर रहे हो तो टॉपिक को को रेलेट करके आपको लिखना रहता है इट इस दा एज आप साइंस यह जो यूग चल रहा हो किसका चल रहा विज्ञान का यूग साइंस है रिविल्यूशनाइज अवर लाइफ विज्ञान ने हमारे जीवन में बहुत से परिवर्तन किये इट हैस कंसीडरेबरी चेंज द वर्ल वार वंडरफुल डिस्कॉवरीज और इन्वेंशन साइंस ने यान विज्ञान ने हमारे जीवन को हमारे पुरी दुनिया को अपने खोज और अविश्कारों के दम पर बहुत सारे चेंज या परिवर्तन लाए हैं हमारी जिंदिगी जो है इसके कारण कैसी हो चुकी है इजी याने सरल और कमफर्टेवल और आराम दायक हो गई है जो नागरिक सब्विता है जो नागरिक नगर शेहरों का बनना है उस सबके विकास में इसने बहुत मदद की है इसने बहुत सारे असंभव चीजों को हमारे लिए संभव कर दिखाया है अगें फिर से पढ़ेंगे बच्चे इसको अब चलते हैं सेकंड पेरा की तरब तो सेकंड पेरा क्या बोलता है साइंटिफिक इन्वेंशन अगर साइंस की बात करें तो इसमें साइंस के इसमें कौन-कौन से इन्वेंशन ने कौन-कौन से अविश्कार हुए हैं यहां कह रहें कि यह बहुत कहना कठिन होगा कि हम साइंस के इतने सारे ब्लैसिंग की बात करें इसने बहुत सारे खोजें और बहुत सारे अविश्कारों को किया है Electricity is one of them जिसमें से बिजली, electricity की जो खोज है वो अविश्कार है वो एक है It has become an essential necessity यह बहुत आवश्यक क्या हो गई है हमारी जरूरत बन गई है It works in many ways यह बहुत सारे चरणों में कारे करती है It lights our house यह हमारे घरों में रोश्णी देती है Cools and Worms, our rooms, heater, AC और इसके रूप में हमारे घरों के कमरों को क्या करती है ठेंडा और गर्म रखती है Washes our clothes, washing machine है तो हमारे कपड़ों को वाश करती है And runs many household appliances और बहुत सारे घरों के जो उपकरण है उनको भी चलाने में मदद करती है Again, it runs mills and factories यह बहुत बड़ी mills और factories को चलाने में मदद करती है Trains and Tramps, बड़े-बड़े train और Tramps को चलाने में मदद करती है It entertains us in cinemas, restaurants, television, etc. और cinema में, restaurant वजेर में, विजली के सहयोग से ही हम वहाँ पर आनंद प्राप्त कर सकते है It decorates the stages, shops and malls यह कहां पर बड़े-बड़े stageों में, सभागरहों में, दुकानों में और बड़े-बड़े mall को भी क्या करती है आकर्शा को सजावने में मदद करती है मतलब electricity जो है वो बहुत बड़ा invention है इसके बाद तीसरा invention के अगर हम बात करें तो computers Computers The invention of computers is one of the biggest help to men Computer का जो अविश्कार है वो मनुष्य की सुविधा के लिए बहुत बड़ा है They have the capacity to do extremely complicated work in all branches of learning शिक्षा की जितनी भी शाखाँ है उन सभी में इन्होंने इतना ज़्यादा योगदान दिया है कि हम बहुत ही ज़्यादा complicated चीजों को भी समझ सकते हैं In all fields और दूसरे भी छेत्रों में जैसे banking, medical, communication, information compiling, air traveling, etc Computers are doing a lot of work in the least time Computer बहुत सारा कारी जो है वो छोटे समय में कर लेता है However, they are machines, they cannot think लेकिन फिर भी यह machine है, यह सोच नहीं सकती They work only on the basis of the information fed into it that is programming और यह सब कैसे काम करती है प्रोग्राम के जरिये जो भी इनमें सूचना है एक अत्रित की जाती है फिर से एक बार इसको पढ़ते हैं आपन अच्छे से Computers, the invention of computers is one of the biggest help to men They help the capacity to do extremely complicated work in all branches of learning In all fields, banking, medical, communication, information compiling, air traveling, etc Computers are doing a lot of work in the least time However, they are machines they cannot think They work only on the basis of the information fed into that is programming Next, पहरा देखें बच्चों Fourth है Means of Communication याता यात या संचार के माध्यमों में Communication में Buses, cars, trains, ships and aeroplanes are the greatest contribution of science Bus, car, train, ship और जो एरोप्रेन बगेर हैं यह सब विज्ञान के बहुत बड़ा योगदान हैं With the help of rockets, men can travel into space also Rocket की सहायता से मनुष्य जो है वो अंतरिक्षी तक जा सकता है Science has helped men to reach the moon विज्ञान ने ही मदद की है कि इंसान कहां पहुँच गया चंद्रमा पर, Mars and other planets साथ में मंगल पर भी और दूसरे ग्रहों पर भी पहुँच रहा है Satellites are providing great service to mankind Satellites जो उपग रहा है, artificial जो उपग रहा है वो भी बहुत जादा मानवता के छेत्र में अपना सेवा कर रहे है They have made television to approach any place on the earth उन्होंने possible किया है TV के माध्यम से कि हम विश्व में किसी भी कोने पर पहुँच सकते हैं यहां पर आप internet का भी जोड सकते हैं सिर्थपड़े, means of communication Buses, cars, trains, ships and aeroplanes are the greatest contribution of science With the help of rockets, men can travel into space also Science has helped men to reach the moon, Mars and other planets Satellites are providing great service to mankind They have made television to approach any place on the earth Fifth देखें बच्चो Medicine and Surgery यह हमारा fifth पहरा है अर्थार, कहां पर चिकिट्सा और शलिक्रिया के छेत्रमन In the field of medicine and surgery Science has formed itself a great blessing Many incurable diseases have been curable TV, cancer, etc. have been controlled It has lessened the life of man and made him stronger यहां पर क्या है कि medicine and surgery के field में Science जो विज्ञान है एक बहुत बड़ा आश्रवाद है बहुत सारी incurable मतलब जिन पर विजय प्राप तो नहीं कर सकते ऐसी बिमारियों को भी इसने क्या कर दिया Curable अर्थार उनको ठीक होने लाइक बना दिया जैसे कि TV, cancer और भी बहुत सारी बिमारियां जो कि हम विज्ञान के अभिश्कारों और खोजों से ठीक कर सकते हैं It has lengthened the life of man इतने मनुष्य की जिन्दिगी को बढ़ा दिया and made him stronger और उसको मजबूत कर दिया है Sixth Bera देखो बच्चो Machines आने मशीनों के छेप में Great and big machines like JCB, Pocam, Cranes have made the construction of building bridges and dam quick and easy बड़ी-बड़ी मशीनों जैसे JCB, Pocam, Cranes और बहुत सारी मशीनों की सहायता से बड़ी-बड़ी building, pull, इमारते, dam को बहुत आसामी से और जल्दी बनाया जा सकता है Other machines have made daily life easier and comfortable और भी मशीने हैं जो कि हमारी बैनिक जीवन को आराम दायक और सुविधा यक्त बनाती है It has made cooking food easy and fast और कुछ ऐसी भी मशीने हैं जिनकी सहायता से हम खाना भी easy और जल्दी बना सकते हैं फिर से पढ़ती उस पैरा को Machines Great and big machines like JCB, Cranes have made the construction of buildings, bridges and dams quick and easy Other machines have made daily life easier and comfortable It has made cooking food easy and fast 7th पैरा ये तो सारे इसके क्या हो गए हमको लाबदायक की जो के बारे में पता चला अब हम डिसकस करेंगे about disadvantages अर्थार इसके हमको क्या नुकसान है Everything has its pros and cons two sides हर चीज के दो पहलू होते हैं If used improperly machine can become nuisance They can destroy life and property अगर हम किसी चीज का improperly मतलब गलत तरीके से उपयोग करें तो क्या कर सकती हैं? वो नुसेंस क्रियेट कर सकती हैं वो जिंदिगी को खत्मी भी कर सकती हैं और संपत्ती को नुकसान भी पहुचा सकती हैं Atomic bomb can destroy the world in few seconds जो परमानुगम हैं वो कुछी seconds में पूरी दुनिया को नश्ट कर सकते हैं Too much dependence on machines has made man lazy and weak मशीनों पर बहुत जादा निर्भरता के कारण मनुष्य कैसा हो गया है? आलसी और कमजोर हो गया है Hence, man should make use science wisely इसलिए मनुष्य को विज्ञान की चीज़ों का जो प्रयोग है वो कैसा करना चाहिए? बुद्धि मत्ता पूर्ण करना चाहिए Science can be used for war as well as peace इसे रिट करते हैं, Disadvantages Everything has its pros and cons two sides If used improperly, machines can become nuisance They can destroy lives and property Atomic bomb can destroy the world in few seconds Too much dependency on machines has made man lazy and weak Hence, man should make use science wisely Science can be used for war as well as peace Last में बच्चों, Last पैरा आता है आपका 8 तंबर का पैरा वो है Conclusion या उपसंगहार का यह हर ऐसे में हमको लिखना आवश्यक रहता है No doubt, science has proved itself a great friend of mankind इसमें कोई शंशय नहीं कि ज्ञान ने अपने आपको माना उता का सबसे अच्छा दोस्त साबित किया है It serves us like a true and faithful servant साथ ही यह बहुत अच्छे दास के रूप में हमारे लिए रहा है We are thankful to science for the service providing to us हम विज्ञान के लिए धन्यवाद करते हैं जिन्होंने इतनी अच्छी सेवाएं हमको दी Recently, scientists have discovered God particle that is to say they are trying to discover the Almighty ऐसा माना जाता है कि अभी अभी scientists ने God particle की भी खोज कर ली है शायर हो सकता है कि हम ईश्वर की भी खोज कर ले Almighty मतलब यहां ईश्वर से है सर्वशक्ती मान But science should make common man happy and not scare him लेकिन विज्ञान के कारण एक साधारन विक्ती को भी हमें खुश देखना चाहिए ना कि उसे तंग करना चाहिए एक बशल से अगें रीट करती हूँ Conclusion No doubt science has proved itself a great friend of mankind It serves us like a true and faithful servant We are thankful to science for the services providing to us Recently, scientists have discovered God particle That is to say, they are trying to discover the Almighty But science should make common man happy and not scare him So, बच्चों, यह था आपका ऐसे wonders of science एक बार जरूर ध्यान रखना है कि आप इसकी spelling जो है बिल्कुल भी गलाद नहीं होना चाहिए लिखते समय इसलिए इसकी कई बार लिख करके प्राक्टिस करिए याद करने के लिए